बहुत लोगों के माइंड में यह चल रहा है कि जीन से रोट्टक का जो रोड है वो बना है या नहीं बना है इस वीडियो में यह पूरा कैप्चर करेंगे राइट साइड में कट जा रहा है अगर आपको जुलाना काम है तो आप यहां से राइट ले सकते हैं अधरवाइस आ कर आप लेफ्ट जाएंगे तो टोल के उपर आप एंट्री करके 152D पर चले जाएंगे और वहां से अप्सीदा नानोल के लिए निकल सकते हो यहां पर आने वाले टाइम में टोल आएगा जब पूरी तरह से त्यार हो जाएगा तो यहां पर टोल आपका स्टार्ट हो इस वीडियो के लिए वीडियो बहुत ही खास होने वाली है बहुत लोगों के माइंड में यह जल रहा है कि जीन से रोद्तक का जो रोड हो बना है या नहीं बना है इस वीडियो में यह पूरा कैप्चर करेंगे बाइपास से अभी हम निकल चुके हैं और अभी आप देख के लिए सबसे पहले रोड बना था और अब सबसे लास्ट में बन रहा है इस रोड पर काम भी चल रहा है ऐसा नहीं कि पूरा रोड बनके त्यार हो चुका है रोड पर बीच-बीच में काम भी चल रहा है वह भी हम आपको दिखाएंगे कि कहां कहां पर काम चल रहा है और तक रोड में कोई प्रोब्लम नहीं है रोड का व्यू भी आप देख रहे हैं रोड बिल्कुल साफ है कहीं पर आपको कुछ खड़े नजर नहीं आ रहे हैं और अब हम किनाना की तरह बढ़ रहे हैं और अब लेफ्ट में आपको दिखाए दे रहा होगा इंडस कोलीज है किन यह देखे गाइस बिल्कुल बढ़ीया रोड बन चुका है रोड पर मैं बात करूं गॉर्मेंट को लेकर तो बहुत बढ़िया रोड की चारो तरफ से पूरे ओल ओर इंडिया पैन इंडिया पर मैं बात कुरूं तो रोड काम हर जंगा चल रहा है रोड में कोई भी अब बाइपास से निकलना बड़ेगा अगर आपको काम है तो अप अंदर से जा सकते हैं अधर वाइस आपको गाउं के अंदर जाने की जूरत नहीं है बिल्कुल बाहर से निकलेंगे और रोड आप देख रहे हैं रोड बिल्कुल अच्छा है कहीं किसी तरीके किसे कोई प्रोब्लम नहीं है अभी आप देखेंगे एक फ्लाइवार और चालू हो गया मतलब फ्लाइवार तो हर गाउं के उपर से बना दिया है कि नीचे आपको जाने की जुरूती नहीं है आप उपर ही उपर से निकलें और फ्लाइवार पे आप देखेंगे पूरा वाइड है और पूरा अच्छे तरीके से बनाया, पूरी तरह से बलेक टोप है, काम तो पूरे रोड पे चली रहा है कहीं कहीं पर, लेकिन अल्मोस्त तैयार है, जो लोग रोटक से जीन या जीन से रोटक जाना चाहते हैं, उन लोग के लिए रोड ये बैस्ट है, कोई दिक्कत नहीं ह बनाया नहीं बनाया टूटा फूटा है तो उनके लिए वीडियो है कि रोड विल्कुल बढ़िया तरीके से बन चुका आप जा सकते हैं यह दिखे गाइस फ्लाइय और बैक टू बैक आपको फ्लाइय और मिलेंगे गाड़ी की माइलेज भी अच्छी आएगी गाड़ी आप स्पीड में मिले जा सकते हैं और अभी यहां पर टॉल चालू भी नहीं हुआ है तोल भी आगए आएगा वह मैं दिखाऊंगा आपको तोल कहां पर आने वाला है तो किसी तरह कि कोई प्रोब्लम है नहीं है रोड बहुत स्मूध है अब अच्छे से ड्राइव कर सकते हो अब यह अलमोस्त हम अघ्रीआ के पास पूंच गये हैं अब स्कूल Els Canada से स्कूल थ्कूल सी तो यहां से में कट जा रहा है अगर आपको जो लाना काम है तो अब यहां से राइट ले सकते हैं अदरवाई अब फिर बाइपस से निकलेंगे यह आप देख रहें आगे यहां से आपको राइट लेते हैं तो जुलाना के अंदर से अपके अंट्री होगी लेकिन हमें बाहरी बाहर से निकलने क्योंकि हमें डारेक्ट तक जाना है तो यह देखेगा इस रोड बिल्कुल ही अच्छा बना है रोड में कहीं भी कोई प्रोब्लम नहीं है जुला पता भी नहीं चलेगा कि अब कब जुलाना पहुंच गए है जुलाना अपने उल्मस्ट क्रोस करी लिया है अब यहां से हम जैसे जुलाने से आके चलेगे लेफ्ट साइड में आप देखेंगे अंबाला नारनोल के लिए रस्ता है लब जिन लोगों के लिए अंबाला और वहमों जैने में अलग से रस्ता मिलेगा आपको यहां से अगर आप लेफ्ट जाएंगे यह Charlies लेफ्ट यहां से गाड़ी जा रही है जो यहां से अरप लाफ्ट जाएंगे तो तोल के उपर एंट्री करके 152D पर चले जाएंगे और वहां से सीधा नारनोल के लिए निकल यहां पर थोड़ा काम चल रहा है मतलब हम अभी लेफ्ट साइड से जा रहे हैं और अपको नहीं यहां पर गाड़ियां सामने से आती दिखे रहेगी मतलब जो राइट साइड में फ्लाई हो रहा है तो इसलिए दोनों लोग आने जाने वाले यहीं से जाते हैं अगर जहां पर आपको थोड़ी सी प्रावलम आएगी गाड़ी में थोड़ा सा उचाल है जहां पर क्योंकि रिपेरिंग का काम चल रहा है अदर्वाइज रोड को लेकर अभी तक तो कोई प्रावलम है नहीं अब यहां हम आगे क्रोस कर लिया है और आप यहां पर भी देखोग तो और यह देखे गाइस व्यू भी अच्छा आ रहा है क्योंकि सुबह सुबह हम जा रहे है तो व्यू थोड़ा अच्छा रहा है यहां पर आने वाले टाइम में तो लाएगा जब रोड पूरी तरह से त्यार हो जाएगा तो यहां पर टोल आपका स्टार्ट हो जाएगा तोल का जो माउंट होगा वो तो तब डिसाइड होगा पता चलेगा कितने टोल का रोड आप देख रहे हैं पूरा वाइट रोड है और टोल भी काफी बड़ा लंबा चोड़ा होने वाला है अभी यहां पर काम चल रहा है तोल पूरी तरह से अभी त्यार नहीं हुआ क्यो तो यहां पर आपके गाड़ी स्मूधली चलेंगे जो लोग इस रूट पर चल रहे हैं जा चुके जो नहीं गए है इस रूट पर वो इस रूट पर जा सकते हैं अब फाइनली गाइस हम थोड़ा सा और आगे चले हो तो यहां पर आपको जो फ्लाइओर दिखेंगा ना जाएगा यह चालू काम चल रहा है अधर नीचे से कोई प्रोब्लम नहीं है और रोड बिलकुल अच्छा बनावा है यहां से हम फ्लाइओर क्रोस करते हैं पर उसकर ती में रोड पर दुबारा पहुच जाएंगे यहां से हमने राइट लिया और में रोड पर दुबारा अभी तक तोल का जो रोड था वो थोड़ा सा खराब टूटा हुआ मिला एक फ्लाइओर हमें अभी तक खराब मिला है थोड़ा सा और आगे हम बढ़ेंगे तो एक और फ्लाइओर है जिस पर काम चल रहा है अब इसके साइड से भी हमें जाना पड़ेगा आप देखते हैं और जल्दी ओप्रेशनल हो जाएगा फिर हमें उपर से जाने है नीचे से में जाने की जूतनी पड़ेगा नीचे भी रोड अच्छा बना हुआ है पूरा कोई प्रोब्लम नहीं है किसी पी तरीके से और देख रहे हैं बिल्कुल अच्छा रोड बना हुआ है यहां से हमन जो लोग रोड तक जीन या जीन से रोड तक इस रूट से जाना चाते हैं जो जिनको नहीं पता तो रोड बहुत अच्छा बना हुआ है अब जा सकते हैं और वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक चैनल को से सब्सक्राइब करना ना भूले